नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. Panchayat election Haryana में पंचायत चुनाव करवाने की हाईकोर्ट ने दी अनुमति। Haryana में पंचायत चुनाव का इंतजार करने वालों का इंतजार अब खत्म हो गया है। पंचायत चुनाव को लेकर पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। हाईकोर्ट ने Haryana सरकार को चुनाव कराने की अनुमति दे दी है। वहीं नगर निकाय चुनाव को लेकर अब 10 मई को सुनवाई होगी। हाईकोर्ट में अर्जी दाखिल करते हुए Haryana सरकार ने कहा था कि प्रदेश में पंचायतों का कार्यकाल तेईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को समाप्त हो चुका है। सरकार दो फ़ेज़ में चुनाव करवाना चाहती है। पहले फ़ेज़ में ग्राम पंचायत तो वहीं दूसरे फ़ेज़ में पंचायत समिति और जिला परिषद के चुनाव का प्रस्ताव है। सरकार की इस अर्जी को मंजूर करते हुए पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट ने Haryana सरकार को पंचायत चुनाव करवाने की अनुमति दे दी है। हालाँकि आरक्षण को चुनौती देने वाली याचिका फ़िलहाल लंबित है और Haryana में होने वाले पंचायत चुनाव इस याचिका पर आने वाले फैसले पर निर्भर होंगे। नंबरदारों को सरकार देगी 9000 कीमत का मोबाइल फोन। Haryana के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने अधिकारियों को निर्देश जारी किए हैं कि राज्य के सभी नंबरदारों को मोबाइल मेला लगाकर नौ हजार रुपए की कीमत के उनकी पसंद के मोबाइल सेट दिए जाएँ। डिप्टी सीएम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विभिन्न जिलों के अधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। उल्लेखनीय है कि नंबरदारों को मोबाइल फोन देने व उनके मानदेय में वृद्धि की घोषणा मुख्यमंत्री मनोहर लाल द्वारा नंबरदारों के सम्मेलन में की गई थी। Haryana सरकार द्वारा इंडियन बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं, जिसमें राज्य के सभी नंबरदारों को बैंक के द्वारा नौ हजार रुपए का ई रूपी कूपन दिया जाएगा, जिस कूपन से नंबरदार मोबाइल मेला में अपनी पसंद के कंपनी का मोबाइल फोन खरीद सकेंगे। दुष्यंत चौटाला ने बताया कि सभी नंबरदारों को मई व जून महीने में मोबाइल उपलब्ध करवा दिए जाएँगे। कांग्रेस के नवनियुक्त प्रदेशाध्यक्ष उदय भान ने पदभार संभाला, हुड्डा ने दिखाई ताकत, कुलदीप बिश्नोई और किरण चौधरी ने बनाई दूरी। Haryana प्रदेश कांग्रेस के नवनियुक्त अध्यक्ष उदय भान और कार्यकारी अध्यक्षों को कार्यभार ग्रहण कराने के बहाने पूर्व सीएम व नेता विपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने जमकर शक्ति प्रदर्शन किया। नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष के साथ तीन कार्यकारी अध्यक्ष कार्यभार ग्रहण करने चंडीगढ़ पहुँचे थे। दिल्ली से चलने के बाद विभिन्न दो दर्जन स्थानों पर स्वागत कार्यक्रमों के कारण राजधानी चंडीगढ़ लगभग चार घंटे विलंब से पहुँचे। इस दौरान पूर्व सीएम और नेता विपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने पार्टी को एकजुट रखने का संकल्प दोहराया। साथ ही नए अध्यक्ष ने हुड्डा व कांग्रेस हाईकमान का आभार व्यक्त करते हुए पहले ही दिन भाजपा के केंद्र और राज्य सरकार की जमकर आलोचना की, खासतौर पर बिजली पानी के संकट का मुद्दा उठाया। बुधवार को उदय भान के अलावा जितेंद्र भारद्वाज, रामकिशन गुर्जर ने भी कार्यभार ग्रहण कर लिया है। आयोजित कार्यक्रम के दौरान कांग्रेस के कई सियासी दिग्गज नजर नहीं आए। श्रुति चौधरी कोविड पॉजिटिव होने की बात कहकर नहीं पहुँची तो वहीं दूसरी तरफ विधायक और वरिष्ठ नेत्री किरण चौधरी भी नहीं थी। इसी तरह राष्ट्रीय प्रवक्ता और महासचिव रणदीप सिंह सुरजेवाला भी नजर नहीं आए। इसी तरह से कुलदीप बिश्नोई कांग्रेस के विधायक पहले से एक मुखर है। इसी तरह से पीसीसी के पूर्व अध्यक्ष रही कुमारी शैलजा भी इस मौके पर नजर नहीं आई।
मौसम अपडेट, Haryana के मौसम में आया बदलाव, कई जिलों में आंधी बारिश के साथ हुई ओलावृष्टि। Haryana में बुधवार को कई जिलों में ओलावृष्टि के साथ बारिश हुई है, जिसके चलते लोगों को गर्मी से कुछ राहत मिलती नजर आई है। कई दिनों से भीषण गर्मी के कारण लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। बारिश के बाद लगातार तापमान में गिरावट होने से बाजारों में रौनक बढ़ गई, लोग घर से बाहर निकले और मौसम में आए बदलाव का आनंद लिया। अधिकतर जिलों जिनमें अम्बाला, यमुनानगर, पंचकुला, कालका, चंडीगढ़, कुरुक्षेत्र, कैथल, हिसार, अग्रोहा, बालसमंद, नरवाना, उचाना, हांसी, कोसली, डहीना, हांसी, भिवानी, सिवानी, रोहतक, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी, रेवाड़ी, झज्जर, बहादुरगढ़, करनाल, सोनीपत, पानीपत, गुरुग्राम, फरीदाबाद, पलवल, सोहना, तावड़ू आदि अनेक स्थानों पर बारिश और कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि हुई है। साथ ही साथ 40 से लेकर 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं और आंधी अंदर चलने की गतिविधियों को दर्ज किया गया। आने वाले एक से दो दिनों में तापमान में ज्यादा परिवर्तन दिखाई नहीं देगा। साथ ही कुछ स्थानों पर आंशिक बादलवाही देखने को मिलेगी और अधिकतर स्थानों पर बीस से तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं और धूल भरी आंधी चलने की संभावना व्यक्त की जा रही है। सरकार से गेहूं खरीद पर पाँच सौ रुपए प्रति क्विंटल बोनस की मांग कर रहा है संयुक्त किसान मोर्चा, बताई यह वजह। Haryana में इस बार गेहूं का उत्पादन अच्छा नहीं रहा है और इसके पीछे किसान कई तर्क बता रहे हैं। सबसे पहले बेमौसमी बारिश और उसके बाद समय से पहले भीषण गर्मी का दौर शुरू होने से गेहूं की पैदावार पर बुरा प्रभाव पड़ा है। अब इसको लेकर संयुक्त किसान मोर्चा ने नुकसान की भरपाई करने के लिए सरकार से पाँच सौ रुपए प्रति क्विंटल बोनस देने की मांग की है। संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि किसानों को प्रति एकड़ पचास से साठ क्विंटल गेहूँ का उत्पादन होता था, लेकिन इस बार केवल पैंतीस से पैंतालीस क्विंटल गेहूं का उत्पादन हुआ है, जिसके चलते किसानों को प्रति एकड़ आठ से दस क्विंटल गेहूं का नुकसान पहुंचा है। भीषण गर्मी होने के चलते गेहूं का दाना सिकुड़ गया है, जिसके चलते उत्पादन पर असर पड़ा है। इसलिए संयुक्त किसान मोर्चा ने सरकार से गेहूं खरीद पर पाँच सौ रुपए प्रति क्विंटल बोनस की मांग की है। Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड अध्यक्ष ने मारा छापा, आंसर शीट चेक करने घर ले जा रहे थे शिक्षक। Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर जगबीर सिंह ने बुधवार को वैश्य सीनियर सेकेंडरी स्कूल में छापा मारा। यहां दसवीं व बारहवीं की आंसर शीट चेक करने के लिए सेंटर बनाया हुआ है। दो घंटे तक मूल्यांकन केंद्र के बाहर रैकी करने के बाद छापेमारी की गई। सेंटर में काफी ऐसे अध्यापक मिले जो उत्तर पुस्तिका चेक करने के लिए अपने साथ घर ले जा रहे थे। अध्यक्ष ने करीब बारह अध्यापकों को पकड़ा और उन पर कार्रवाई के लिए शिक्षा विभाग को लिख दिया है। छापेमारी के दौरान उत्तर पुस्तिका घर ले जाते पकड़े गए अध्यापकों ने बोर्ड अध्यक्ष के पैर तक पकड़े, आंसू बहाए, लेकिन बोर्ड अध्यक्ष ने एक न सुनी। पूरी कार्रवाई शिकायत के आधार पर की गई है। बोर्ड अध्यक्ष ने रोहतक स्थित मॉडल टाउन स्कूल व सैनिक स्कूल के सेंटर का भी निरीक्षण किया और शिक्षकों को कड़े निर्देश जारी किए हैं। Haryana में अब किसानों को खेती के लिए दिन में मिलेगी बिजली, टाइम टेबल हुआ जारी। बिजली संकट से जूझ रहे Haryana में मौसम के करवट लेने से थोड़ी राहत मिलती नजर आ रही है। पिछले दो से तीन दिन से विभिन्न स्थानों पर हुई बूंदाबांदी और बारिश के चलते बिजली की मांग घटी है। ऐसे में उद्योगों को राहत देने के लिए सरकार ने निर्णय लिया है कि कृषि क्षेत्र में बिजली सप्लाई को अब रात के बजाय दिन में किया जाएगा। इससे रात में उद्योगों की बिजली की मांग पूरी की जा सकेगी। गेहूं कटाई के चलते अभी तक कृषि क्षेत्र को रात में बिजली सप्लाई दी जा रही थी। इसके अलावा पिछले कई दिन से बंद चल रही हिसार ज़िले की खेदड़ थर्मल पावर संयंत्र के एक यूनिट के शुरू होने की उम्मीद जगी है। इसके अलावा अदानी ग्रुप के साथ 1000 मेगावाट बिजली खरीदने के लिए एक समझौता भी बन गया है। बदल गया टोल टैक्स कलेक्शन सिस्टम, अब जितना सफ़र उतना टोल। हाईवे में सफ़र करने वालों के लिए अच्छी खबर है। केंद्र सरकार अब फास्टैग को बंद करने जा रही है, साथ ही टोल टैक्स कलेक्शन सिस्टम में बदलाव करने जा रही है। टोल का कलेक्शन अब नेविगेशन सिस्टम के ज़रिए किया जाएगा। अगर आप भी हाईवे पर सफ़र करते हैं और फास्टैग के ज़रिए टोल टैक्स देकर परेशान है तो आपके लिए अच्छी खबर है। केंद्र सरकार अब फास्टैग बंद कर टोल कलेक्शन प्रणाली में बड़ा बदलाव करने जा रही है। अब नेविगेशन सिस्टम के ज़रिए टोल कलेक्शन की तैयारी है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि आप जितना सफ़र करेंगे, उतना ही आपको टोल भरना होगा। टोल कलेक्शन में पारदर्शिता और वाहन चालकों को बिना परेशानी यात्रा के लिए 2017 में फास्टैग लागू किया गया था, लेकिन अब इसे बंद करने की योजना है। सरकार अब टोल टैक्स कलेक्शन सिस्टम को और अधिक हाईटेक बनाने की तैयारी में है। इसमें वाहन द्वारा हाईवे पर जितने किलोमीटर का सफ़र तय किया जाता है, उसके हिसाब से ही टोल देना पड़ता है। सरकारी बैंक ने अपने ग्राहकों को दी बड़ी राहत, बढ़ती महँगाई के बीच लिया ये फैसला। सरकारी बैंक ने अपने ग्राहकों की मुश्किलों को कम करने के लिए ब्याज दर घटा दी है। इस बैंक ने लोन भी सस्ता कर दिया है। बढ़ती महँगाई का तांडव आम लोगों की हालत पतली कर रहा है। उस पर बैंकों द्वारा ब्याज दरें बढ़ाने यानी इंटरेस्ट रेट्स की खबरों ने सभी के पसीने छुड़ा रखे हैं। इस मुश्किल दौर में देश के प्रमुख सरकारी बैंक यानी बैंक ऑफ़ बड़ौदा ने बड़ी खुशखबरी दी है। बीओबी यानी बैंक ऑफ़ बड़ौदा ने कार ऋण पर ब्याज दर को शून्य दशमलव दो पाँच प्रतिशत घटाकर सात प्रतिशत कर दिया है। अभी तक बैंक कार ऋण सात दशमलव दो पाँच प्रतिशत के सालाना ब्याज पर देता था। हालाँकि पुरानी यानी सेकेंड हैंड कारों और दोपहिया वाहनों के ऋण पर ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। वहीं पिछले महीने बैंक ऑफ़ बड़ौदा ने आवास ऋण पर भी ब्याज दर को छह दशमलव सात पाँच से घटाकर छह दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत कर दिया था। Haryana में सरकारी नौकरियों के लिए उम्र सीमा में किया बदलाव, अब ये नियम होंगे लागू। Haryana के बेरोजगार युवाओं के लिए अच्छी खबर है। Haryana सरकार ने राज्य के सभी विभागों में सरकारी नौकरियों के लिए आयु सीमा में वृद्धि करने का फैसला किया है। सभी विभागों को कहा गया है कि वे यहाँ अपनी नौकरियों के लिए आयु सीमा चालीस की जगह बयालीस साल करे। इसके साथ ही राज्य में छह मई से सभी सरकारी विभागों में समान सेवा नियम लागू होंगे। इसके साथ ही Haryana में अब किसी भी सरकारी विभाग, बोर्ड व निगम और सरकारी संस्थानों में ग्रुप ए, बी और सी के पदों पर अठारह वर्ष से कम उम्र के लोग आवेदन नहीं कर पाएँगे। जिन विभागों ने सामान्य वर्ग के लिए नियुक्ति की अधिकतम आयु सीमा 40 वर्ष रखी हुई है, उसे भी बढ़ाकर बयालीस वर्ष करना होगा। छह मई से सभी विभागों को समान सेवा नियम लागू करने होंगे। सरकार ने आयु सीमा बढ़ाने के आदेश को लागू करने के लिए सभी विभागों को तीन दिन की मोहलत दी है। Haryana सरकार ने ग्यारह जून दो हज़ार अठारह को सामान्य वर्ग के लिए नौकरियों में आवेदन की अधिकतम आयु सीमा बयालीस साल करने के निर्देश दिए हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद कई महकमों में अब भी आवेदन की अधिकतम आयु सीमा चालीस वर्ष रखी हुई है। इस पर नाराज़गी जताते हुए मानव संसाधन विकास ने तुरंत प्रभाव से सेवा नियमों में संशोधन कर अधिसूचना जारी करने के निर्देश जारी किए हैं।
मार्केट में आया दीवार पर टांगने वाला पहला कूलर, कीमत दस हजार से भी कम। अगर आप कूलर खरीदने की सोच रहे हैं तो आज हम आपको एक ऐसे कूलर के बारे में बताने जा रहे हैं जो हूबहू एसी जैसा दिखता है। कोई भी पहली नजर में पहचान नहीं पाएगा कि ये कूलर है या फिर एसी। अच्छी बात यह है कि इसकी कीमत बाजार में मिल रही पारंपरिक कूलर जितनी ही है। दरअसल हम बात कर रहे हैं सिम्फनी क्लाउड के बारे में। कंपनी का दावा है कि यह दुनिया का पहला ऐसा कूलर है जिसे आप एसी की तरह दीवार पर टांग सकते हैं, यानी कूलर के खर्च में एसी वाली फीलिंग। इसके साथ ही इसमें कई इंटरेस्टिंग फीचर्स भी मिलते हैं। यह एयर कूलर 15 लीटर के एक्सपेंडेबल वाटर टैंक के साथ आता है और आपके कमरे को तेजी से ठंडा करने में मदद करता है। यह सिम्फनी क्लाउड एयर कूलर तीन साइड कूलिंग पैड के साथ आता है जो लगातार एयर फ्लो प्रदान करता है। यह कूलर छोटे से मध्यम आकार के कमरे को प्रभावी ढंग से ठंडा करने में सक्षम है। यह एयर कूलर न केवल ठंडी हवा बल्कि स्वच्छ और हाइजीन हवा भी प्रदान करता है। जब टैंक में पानी का स्तर बहुत कम होगा तो आपको खुद अलर्ट कर देगा। यह सुविधा मोटर को नुकसान होने से बचाती है और यह भी सुनिश्चित करती है कि आप बिना परेशानी की ठंडी हवा का आनंद लें। ऑफिशियल साइट पर इस कूलर की एमआरपी चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे है, लेकिन कंपनी इसे पूरे तैंतीस परसेंट डिस्काउंट के साथ बेच रही है, यानी मात्र नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। कंपनी कूलर पर स्टैंडर्ड एक साल की वारंटी और फ्री होम डिलीवरी की सुविधा भी दे रही है। वहीं अगर आप इसे ई कॉमर्स साइट से खरीदने का मन बना रहे हैं तो आपको महंगा पड़ सकता है, क्योंकि फ्लिपकार्ट पर ये तेरह हजार चार सौ निन्यानवे और अमेजन पर ये तेरह हजार छह सौ निन्यानवे रुपए में बिक रहा है। इसलिए बेहतर होगा कि आप इसे कंपनी की साइट से ही खरीदें। Haryana में न्यायिक सेवा की मुख्य परीक्षा पर सुप्रीम कोर्ट की रोक, 6 मई से होनी थी परीक्षा। Haryana सिविल सेवा यानी न्यायिक शाखा की मुख्य परीक्षा पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। Haryana लोक सेवा आयोग यानी एचपीएससी ने बुधवार को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पंचकुला में 6 से 8 मई तक होने वाली परीक्षा को स्थगित कर दिया है। यह परीक्षा कब होगी इस पर फैसला बाद में लिया जाएगा। इस परीक्षा के माध्यम से Haryana में सिविल जज के दो सौ छप्पन पदों पर भर्ती होनी है। मुख्य परीक्षा के स्थगित होने से करीब आठ हजार अभ्यर्थियों का इंतजार लंबा हो सकता है। बताया जाता है कि परीक्षा की नई तिथि की घोषणा जल्द होने की संभावना है। बता दें कि निशा कुमारी बनाम अन्य ने परीक्षा तिथि में बदलाव को लेकर याचिका लगाई थी, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने मुख्य परीक्षा को स्थगित करने के आदेश जारी कर दिए हैं। इस भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा पिछले साल यानी तेरह नवंबर को आयोजित की गई थी। विगत चार मार्च को ही प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट घोषित किया गया था। बता दें कि एक दिन पहले ही Haryana लोक सेवा आयोग ने पिछले साल सितंबर में आयोजित एचसीएस की कार्यकारी शाखा और संबंधित सेवाओं के एक सौ छप्पन पदों की प्रारंभिक परीक्षा और डेंटल सर्जन के इक्यासी पदों की लिखित परीक्षा को रद्द कर दिया है। डेंटल सर्जन की लिखित परीक्षा अब उन्नीस जून और एचसीएस की प्रारंभिक परीक्षा दस जुलाई को होगी। Haryana में कटों से जल्द राहत की उम्मीद, सरकार और अदानी कंपनी से बनी सहमति, 1050 मेगावाट की आपूर्ति इसी सप्ताह मिलनी होगी शुरू। Haryana में बिजली संकट से जल्द राहत मिलने के आसार नजर आ रहे हैं। Haryana सरकार और अदानी कंपनी के बीच दो दशमलव नौ चार रुपए प्रति यूनिट की दर से बिजली खरीद पर सहमति बन गई है। संभावना है कि इसी सप्ताह 1050 मेगावाट बिजली आपूर्ति मिलने लगेगी। वहीं बिजली विभाग ने उद्योगों को कटों से राहत देने के लिए फैसला लिया है। साथ ही कृषि क्षेत्र को रात को दी जाने वाली चार सौ मेगावाट बिजली की दिन में आपूर्ति की जाएगी। रात के समय जो अतिरिक्त बिजली होगी उसे उद्योगों को दिया जाएगा।
पीएम मोदी की यूरोप यात्रा का आखिरी दिन डेनमार्क से फ्रांस पहुँचे मोदी, राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों को गले लगाकर दी जीत की बधाई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीन दिवसीय यूरोप दौरे का आज आखिरी दिन है। बुधवार को मोदी ने डेनमार्क में दूसरे Indo Nordic round table conference में हिस्सा लिया। इसके बाद मोदी फ्रांस की राजधानी पेरिस पहुँचे। यहाँ उन्होंने भारतीय लोगों से मुलाकात की। इसके कुछ देर बाद एलिसी पैलेस में फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों से मुलाकात की। पीएम मोदी ने मैक्रों को गले लगाकर राष्ट्रपति चुनाव में जीत की बधाई दी। इसके बाद मोदी को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने इस मुलाकात की कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की है। Indo Nordic round table conference में शिरकत के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने फिनलैंड, आइसलैंड, नॉर्वे और स्वीडन के प्रधानमंत्रियों के साथ बैठक की। इस दौरान जलवायु परिवर्तन समेत भारत नॉर्डिक सहयोग जैसे विषयों पर चर्चा की। नॉर्डिक देश भारत रिन्यूएबल एनर्जी, डिजिटलाइजेशन और इनोवेशन में महत्वपूर्ण भागीदार है। सरकारी नौकरी अपडेट, Haryana राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने क्लार्क सहित 38 पदों पर निकाली भर्ती, कैंडिडेट्स 20 मई 2022 तक करें अप्लाई। Haryana राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी एचएसपीसीबी ने क्लार्क सहित कई पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। उम्मीदवार बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट hspcb.gov.in पर जाकर नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। इन पदों के लिए आवेदन 20 मई 2022 तक जमा किए जा सकेंगे। यहाँ क्लर्क पदों के लिए दसवीं और बारहवीं पास उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। वहीं स्टेनोटाइपिस्ट पदों के लिए ग्रेजुएशन पास उम्मीदवार आवेदन करें। उम्मीदवार इन पदों पर आवेदन करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर उस पर दिए गए आवेदन फॉर्म को भरें। इसके बाद नोटिफिकेशन में दिए गए ईमेल आईडी पर आवेदन पत्र भेजें। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।